हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों जैसे कि हरियाणा GK से दोस्तों हमारी रिलेटेड सीरीज चल रही थी और 25 पार्ट हमने जो है अपडेट भी कर दिए हैं। 25 पार्ट के अंदर दोस्तों बहुत सारे नए पर्सन जो है हमने पार्ट के अंदर बना के उनकी अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, वो आप ज़रूर देख लें। और दोस्तों चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और टेलीग्राम ग्रुप जो हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर दिया हुआ है ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि जल्द हम जो है उसके अंदर सारी की सारी pdf जो है अपडेट कर देंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। आज का दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, मानव की सबसे प्राचीन बस्ती कहाँ से मिली है? यानी दोस्तों सबसे प्राचीन बस्ती जो थी वो कहाँ अवस्थित थी, कहाँ स्थित थी? राइट ऑप्शन दोस्तों डी रहेगा, कुणाल के अंदर। कुणाल फतेहाबाद के अंदर मानव की सबसे प्राचीन, पूरे हरियाणा की बात करें तो हरियाणा की मानव निर्मित सबसे प्राचीन बस्ती जो है वो कुणाल फतेहाबाद से मिली है। राखीगढ़ी भी दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का बहुत बड़ा स्थल माना जाता है, सबसे बड़ा स्थल ही कहा जाता है। और शीशपाल से रिलेटेड भी दोस्तों सभ्यता से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये तीनों के तीनों क्वेश्चन जो है हमें कवर करने जरूरी है। प्राचीन बस्ती दोस्तों कुणाल फतेहाबाद से मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, घोड़ों का मेला राज्य के किस गाँव में बढ़ता है? घोड़ों के मेले से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों। राइट ऑप्शन हमारा बी डी रहेगा, बेरी। बेरी कहाँ दोस्तों? झज्जर की हम बात कर रहे हैं। क्वेश्चन दोस्तों शाहपुर से भी पूछा जा, जा सकता है। शाहपुर दोस्तों ऐसा नगर है जहां सर्वाधिक जो है हॉकी खिलाड़ी देने वाला राज्य का एकमात्र गांव है। घासेड़ा से भी दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा सकता है। राज्य का एकमात्र जो है गांधीग्राम, सॉरी इसको गांधीग्राम के नाम से जाना जाता है, जो घासेड़ा जो नूह के अंदर है। घासेड़ा से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, साहब से शाहपुर से भी जो हॉकी का गढ़ जिसको कहा जाता है। और दोस्तों घोड़ों का मेला जो लगता है वो किस गांव में बढ़ता है? बेरी झज्जर के अंदर बढ़ता है। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका ऑप्शन हमारा डी रहेगा। एक दोस्तों जहाजगढ़ के अंदर मेला बढ़ता है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए क्योंकि हल्का सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा सूचना एवं लोक संपर्क विभाग की मुख्य पत्रिका है। सूचना एवं लोक संपर्क विभाग की मुख्य पत्रिका की हम बात कर रहे हैं। राइट ऑप्शन दोस्तों रहेगा ऑप्शन हमारा सी, हरियाणा संवाद। हरियाणा संवाद जो है दोस्तों हरियाणा सूचना एवं लोक संपर्क विभाग की ये मुख्य पत्रिका है। जैन प्रकाश दोस्तों हरियाणा का जो प्रथम समाचार पत्र जियालाल जैन के द्वारा जो निकाला गया था, ठीक है, वो भी क्वेश्चन अच्छा बनता है। ये भी दोस्तों पत्रिका से रिलेटेड, शोध पत्रिका से रिलेटेड भी क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। तो सूचना एवं लोक संपर्क विभाग की मुख्य पत्रिका पूछे जाए तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसमें सी रहेगा, हरियाणा संवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा राज्य में दरवाजों की ऊंचाई वाले किले किला जिसका नाम जो है लिम्का बुक में भी दर्ज किया गया है। ये दोस्तों बुक के अंदर इसका नाम भी दर्ज किया गया है। इसकी जो है कितने फीट ऊंचाई है वो भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसकी जो दरवाजे की ऊंचाई जो है सैंतीस फीट की ऊंचाई पर यह स्थित है। तो राइट ऑप्शन बी रहेगा दोस्तों। हम रामगढ़ के किले की बात कर रहे हैं। एक दोस्तों रानीपुर का किला है, एक रामगढ़ का किला है। ये दोनों के दोनों कहाँ स्थित है? पंचकूला के अंदर स्थित है। और रामगढ़ के किले का निर्माण भी पूछा जा सकता है किसके द्वारा करवाया गया, तो चंदेल राजपूतों के द्वारा जो है रामगढ़ के किले का निर्माण करवाया गया था। तो हरियाणा में दरवाजों की सर्वाधिक ऊंचाई वाले किले का नाम दोस्तों रामगढ़ का किला है, जिसका नाम लिम्का बुक में दर्ज किया गया है। तो लिम्का बुक में दर्ज होने के कारण ये फेमस है, तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सैंतीस फीट दोस्तों इनकी दरवाजों की ऊंचाई है। और रानी की कितनी रानी थी? पाँच रानी थी। राम की पाँच रानी थी, तो ऐसे हमने ट्रिक भी बनाई थी, राम, राम से रामगढ़ का किला और रानी थी पाँच, तो राम की पाँच रानी थी, पाँच से पंचकूला बनता है, तो दोनों के दोनों किले हमारे पंचकूला के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। भारत की सर्वोत्तम शिकारगाह हरियाणा में स्थित थी। सर्वोत्तम शिकारगाह की हम बात करें तो राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा, हिसार के अंदर। पूरे भारतवर्ष के अंदर सर्वोत्तम शिकारगाह जो है वो हिसार के अंदर थी, जहां जो हिसार फिरोजा जो है बना दिया गया है, उससे पहले की दोस्तों हम बात कर रहे हैं। तो भारत की सर्वोत्तम शिकारगाह इसको माना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन कचहरी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों तोशाम की बरादरी के नाम से इसको जाना जाता है, आपको सभी को पता होगा। पृथ्वीराज चौहान के द्वारा दोस्तों ये जो है स्थापित की गई थी। तो सबसे प्राचीन कचहरी जो है हरियाणा की तोशाम की बरादरी, ठीक है, जिसको कहा जाता है, पृथ्वीराज चौहान के द्वारा दोस्तों ये स्थापित की गई थी। तो राइट ऑप्शन दोस्तों सी रहेगा, हरियाणा की सबसे प्राचीन कचहरी जो है वो तोशाम भिवानी के अंदर स्थित है। और दोस्तों लोहारू भी हमारा भिवानी में है और तोशाम भी भिवानी में है और मैम दोस्तों रोहतक के अंदर है। एक मैम की बरादरी भी दोस्तों बहुत ज़्यादा फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड उद्योग आरंभ में किस देश के सहयोग से शुरू हुआ? मारुति सुजुकी उद्योग से रिलेटेड दोस्तों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा शानदार बनते हैं और हमें कवर करने भी जरूरी है। तो ये देश जो आ, किस देश के सहयोग से शुरू की गई? तो दोस्तों ये जापानी कंपनी थी मारुति सुजुकी। ये पहले दोनों एक कंपनी थी, अब मारुति इंडिया लिमिटेड बन चुकी है। पहले मारुति सुजुकी थी और ये मारुति सुजुकी सुजुकी जो कंपनी थी ये जापान से जो है संबंधित थी। तो राइट ऑप्शन दोस्तों डी रहेगा, मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड उद्योग का आरंभ जो हुआ था वो जापान देश के सहयोग से हुआ था। ये एक जापानी कंपनी थी। तो राइट ऑप्शन इसमें हमारा डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणवी भाषा की दूसरी कहानी के लेखक कौन है? यहाँ दोस्तों दूसरी कहानी के लेखक पूछे गए हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। राइट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन हमारा बी, नानक चंद शर्मा। दोस्तों हरियाणा की पहली कहानी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रथम कहानी लड़की की बहादुरी थी और उसके लेखक थे श्री माधव प्रसाद। माधव प्रसाद से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है अगर पहली कहानी पूछी जाए माधव प्रसाद, ठीक है, जो समाज पर आधारित थी दोस्तों, ठीक है, किस पर आधारित थी? पहली कहानी की बात करें लड़की की बहादुरी समाज पर आधारित थी और माधव प्रसाद के द्वारा जो है रचित थी। दूसरी कहानी की बात करें तो दोस्तों डाकी डाब खाना हरियाणा की दूसरी कहानी थी डाकी डाब खाना, लेखक उसके थे दोस्तों नानक चंद शर्मा, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन बनता है और क्वेश्चन पूछा भी गया एग्जाम में। तो राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा नानक चंद शर्मा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों से खराब रिश्ते के बावजूद किस योद्धा ने सहायता की? दोस्तों पानीपत की तीसरी लड़ाई मराठों और किसके बीच में हुई, ये आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर बताओगे। मराठों और किसके बीच में हुई और कौन उसमें जीता था? तो उसमें दोस्तों मराठों की बहुत दयनीय स्थिति बन गई थी, ठीक है। मराठे हारने वाले थे और लगभग मराठों के जो है चालीस हजार सैनिक भी मारे गए थे, तो इनका बहुत बुरा हाल हुआ था मराठों का, ठीक है। तो किस राजा के द्वारा पानीपत की तीसरी लड़ाई में जो है सहायता की गई थी? तो राइट ऑप्शन दोस्तों डी रहेगा, राजा सूरजमल के द्वारा जो है इनकी सहायता की गई थी। और राजा सूरजमल की दोस्तों धोखे से हत्या की गई थी सत्रह सौ तिरसठ के अंदर। बहुत महान योद्धा थे, इनकी धोखे से ही हत्या की गई और जितने भी हरियाणा या भारतवर्ष के अंदर महान जो योद्धा रहे हैं उनकी धोखे से ही हत्या की गई है। तो नजीबुद्दौला से युद्ध के दौरान जो है इनकी धोखे से हत्या की गई थी। सत्रह सौ तिरसठ की हम बात कर रहे हैं, तो आ, किसकी बात कर रहे हैं? राजा सूरजमल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, हरियाणा का प्राचीन एडम हाउस कहाँ स्थित है? एडम हाउस की बात करें तो दोस्तों राइट ऑप्शन डी रहेगा, करनाल के अंदर। और एक दोस्तों यहाँ प्राचीन इमारत भी है, एक नोरिल के नाम से है, एक नोरिल के नाम से यहाँ प्राचीन इमारत भी है जो इसके साथ ही बनी हुई है एडम हाउस के साथ। तो हरियाणा का प्राचीन एडम हाउस जो है करनाल के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का प्रथा, प्रथम लोकायुक्त कौन था? हल्का सा क्वेश्चन है, प्रथम लोकायुक्त, राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा, प्रीतम पाल सिंह। हरियाणा का प्रथम लोकायुक्त कौन था? प्रीतम पाल सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राचीन हथियारों का संग्रहालय स्थित है। प्राचीन हथियारों के संग्रहालय की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए दोस्तों, हमारा यमुनानगर के अंदर। यमुनानगर के अंदर दोस्तों कपाल मोचन संग्रहालय स्थित है और कपाल मोचन संग्रहालय के अंदर दोस्तों इनके जो है प्राचीन जितने भी हथियार मिले हैं वो रखे गए हैं। तो कपाल मोचन जगाधरी ऑप्शन दिया जाए वो भी सही रहेगा, कपाल मोचन दिया जाए वो भी सही रहेगा और यमुनानगर दिया जाए वो भी हमारा सही रहेगा। तो राइट ऑप्शन दोस्तों ए रहेगा, यमुनानगर के अंदर प्राचीन हथियारों का संग्रहालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? दोस्तों इंदिरा गांधी को अरावली विद्युत परियोजना के नाम से भी जाना जाता है, जो 1500 मेगावाट की है और दोस्तों ये झज्जर के अंदर स्थित है। इसके अलावा दोस्तों झज्जर के अंदर महात्मा गांधी तापीय विद्युत परियोजना भी स्थित है, जो ज़्यादा फेमस है, 1320 मेगावाट की है महात्मा गांधी वाली की बात करें तो। दोस्तों सबसे ज़्यादा फेमस जो हमारी रही है वो दीनबंधु सर छोटूराम परियोजना रही है, ठीक है, जो राज्य की प्रथम परियोजना है जिसको निजी कंपनी को सौंपा गया है और यमुनानगर के अंदर स्थित है, ठीक है। छोटू राम की बात करें तो यमुनानगर के अंदर स्थित है और अरावली या इंदिरा गांधी तापीय विद्युत परियोजना की बात करें तो झज्जर के अंदर और महात्मा गांधी विद्युत तापीय परियोजना भी दोस्तों झज्जर के अंदर स्थित है। एक दोस्तों राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना है वो हमारे खेतड़ी हिसार के अंदर स्थित है, वहां से भी शानदार क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधा कटा हुआ सूर्य कहानी संग्रह के किसके द्वारा रचित है?
तो दोस्तों कहानी संग्रह पूछी गई है आधा कटा हुआ सूर्य के, तो राइट ऑप्शन दोस्तों डी रहेगा मोहन चोपड़ा। और पिछली वीडियो में हमने क्वेश्चन एक कवर किया था, हरियाणा के सफल उपन्यासकार किसे कहा जाता है या किन्हें माना जाता है, तो मोहन चोपड़ा को दोस्तों हरियाणा के सफल उपन्यासकार के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये नए लोग, आंधी और घर, नीड़ के आगे, ऐसे बहुत सारे कहानी संग्रह और उपन्यासकार उपन्यास जो है इनके इनके द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, अंग्रेजी सेना में प्रथम हरियाणवी कमांडर कौन थे? बहुत ही शानदार क्वेश्चन बनता है, अंग्रेजी सेना में जो है प्रथम हरियाणवी कमांडर। राइट ऑप्शन दोस्तों इसका ऑप्शन हमारा बी रहेगा, विजय कुमार, विजय कुमार सिंह। विजय कुमार सिंह दोस्तों इनका पूरा नाम था और ये हरियाणवी अंग्रेजी सेना में प्रथम हरियाणवी कमांडर थे। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणवी भाषा में मेघदूत किसने लिखी? क्वेश्चन पूछा गया है हरियाणवी भाषा में मेघदूत। तो हरियाणवी भाषा में मेघदूत की बात करें तो राइट ऑप्शन दोस्तों ऑप्शन रहेगा हमारा डी, रामेश्वर दयाल। हरियाणवी भाषा में मेघदूत किसके द्वारा लिखी गई? रामेश्वर दयाल के द्वारा। और हरियाणवी भाषा में गीतांजलि पूछी जाए तो दोस्तों हरि सिंह, प्रो हरि सिंह। गीतांजलि पूछी जाए तो प्रो हरि सिंह रहेगा और मेघदूत पूछी जाए तो दोस्तों हमारा रामेश्वर दयाल रहेगा। और दोस्तों तीन लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो मैंने इसमें लिखे तो नहीं है लेकिन हम कवर कर लेते हैं। हरियाणा में उर्दू भाषा की प्रमुख पत्रिका जमुना तट है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा गया है। उर्दू की पूछी जाए जमुना तट है, पंजाबी भाषा की पूछी जाए शब्द बूंद है, और दोस्तों पूछा जाए संस्कृत भाषा की तो हरिप्रभा है। हरि के नाम ज़्यादा संस्कृत में लिए जाता है तो याद भी रख सकते हो आप, हरिप्रभा। तो ये तीन के तीन क्वेश्चन दोस्तों उर्दू, पंजाबी व संस्कृत भाषा से बनते हैं। उर्दू, पंजाबी और संस्कृत तीनों के तीनों क्वेश्चन हमें कवर करने जरूरी है। तो हरियाणवी भाषा में मेघदूत किसने लिखी थी? डॉक्टर राम, हमारे राम रमेश्वर दयाल शर्मा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, और ये भी पूछा जा सकता है ये थे कहाँ से, तो ये पटौदी गुरुग्राम के गुरुग्राम से थे, पटौदी से थे। क्वेश्चन पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यमुनानगर के जगाधरी में railway carriage and wagon workshop किस वर्ष स्थापित की गई? तो इसके दोस्तों राइट ऑप्शन की बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो हमारा ऑप्शन रहेगा बी, उन्नीस सौ बावन के अंदर दोस्तों यमुनानगर के अंदर जो रेलवे कैरिज एवं वैगन वर्कशॉप की सहायता स्थापित जो है की गई थी। इसके अलावा दोस्तों यमुनानगर के अलावा मुजरा आंदोलन भी दोस्तों उन्नीस सौ बावन में हुआ था, मुजरा आंदोलन जिसके प्रणेता चौधरी देवीलाल को माना जाता है। ठीक है, मुजरा आंदोलन भी उन्नीस सौ बावन के अंदर ही दोस्तों शुरू किया गया था। तो ये दोनों के दोनों एक साथ हमारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पानीपत के किस युद्ध के बाद जाटों की शक्ति का उदय हुआ? तो पानीपत का जो दूसरा युद्ध था दोस्तों उसके बाद जाटों की शक्ति का उदय हुआ था। ना पहला, ना दूसरा, ना ना तीसरा, तो दूसरा युद्ध इसमें फेमस रहा था। जाटों की शक्ति का युद्ध जो उदय हुआ था वो दूसरे युद्ध के बाद हुआ था।
हरियाणा में सोने के मणके कहाँ से मिले हैं? हल्का सा क्वेश्चन है दोस्तों, सोने के मणकों से रिलेटेड। तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो हमारा ऑप्शन सी रहेगा, राखीगढ़ी से। हरियाणा में सोने के मलके मणके जो मिले हैं वो राखीगढ़ी से मिले हैं। इसके अलावा दोस्तों राखीगढ़ी के अलावा हम बात करें दौलतपुर की मिट्टी के मोहरे मिले हैं, ठीक है। और सिक्के डालने के सांचे दोस्तों, ज़्यादातर सिक्के डालने के एक सांचे जो मिले हैं वो खोखरा कोट रोहतक से मिले हैं। तो हल्का सा क्वेश्चन हमें कवर करना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्य के किस दुर्ग का निर्माण विक्टोरिया स्टाइल में किया गया है? विक्टोरिया स्टाइल की दोस्तों हम बात करें किस दुर्ग का निर्माण किया गया है, राइट ऑप्शन दोस्तों डी रहेगा, लोहारू का किला। लोहारू के किले का निर्माण जो किया गया है वो विक्टोरिया स्टाइल में किया गया है। लोहारू दोस्तों हमारा भिवानी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य का प्रथम पुरुष अभिनेता कौन था? हरियाणा राज्य का प्रथम पुरुष अभिनेता, पुरुष अभिनेता की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा बी, जगत सिंह जाखड़। जगत सिंह जाखड़ जो थे दोस्तों वो हरियाणा राज्य के प्रथम पुरुष अभिनेता के रूप में जाने जाते हैं। हरियाणा के जैसे प्रथम मुख्यमंत्री है, प्रथम से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। प्रथम शिक्षा मंत्री है चौधरी बंसीलाल है, प्रथम प्रोफेशनल बॉक्सर है विजेंद्र सिंह है, प्रथम प्रोफेशनल रेसलर है संग्राम सिंह। तो प्रथम से रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा योद्धा अपनी उदारता के लिए जाना जाता है? तो दोस्तों जो राजा सूरजमल थे वो अपनी उदारता के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि जो मराठों के साथ पानीपत के अंदर युद्ध हुआ था उन्होंने जो है उनकी बहुत सारी सहायता की थी। तो राजा सूरजमल को अपने योद्धा के कारण ये फेमस थे। तो राजा सूरजमल को उदारता के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध नाटक गधे की बारात के रचयिता कौन है? प्रसिद्ध नाटक दोस्तों फेमस रहा है ये गधे की बारात। राइट ऑप्शन सी रहेगा विश्व दीपक। प्रसिद्ध नाटक गधे की बारात के रचयिता जो है वो विश्व दीपक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी दोस्तों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, राज्य का प्रथम सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल किस वर्ष स्थापित किया गया? स्थापना से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा 1961 के अंदर। और 1961 की बात करें तो कल्पना चावला का जन्म भी दोस्तों 1961 के अंदर हुआ था और नासा में चयन उनका हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर। कल्पना चावला की हम बात करें, जैसे कि हमने कवर किया था क्वेश्चन। और दोस्तों इसके अलावा भगवत दयाल शर्मा की हम बात करें तो 1960 के अंदर ये विश्वविद्यालय भी स्थापित किया गया था। ये 60 के अंदर किया, स्थापित किया गया था भगवत दयाल विश्व विश्वविद्यालय, जो बहुत ज़्यादा फेमस रहा है। तो 1961 के आंकड़े तीन कवर हो जाते हैं। 1961 के अंदर सैनिक स्कूल कुंजपुरा की स्थापना हुई और एस्कॉर्ट ट्रैक्टर दोस्तों, एस्कॉर्ट ट्रैक्टर की भी स्थापना 1961 के अंदर हुई थी। एस्कॉर्ट ट्रैक्टर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इसके अलावा दोस्तों कल्पना चावला का जन्म भी उन्नीस सौ इकसठ के अंदर हुआ था। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे शानदार क्वेश्चन। वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। ले लेते हैं कल के वीडियो में से एक छोटा सा सेल्फ टेस्ट। कल का पार्ट नहीं देखा तो जरूर देख लें। जनवरी 1860 में कहां पर लॉर्ड कैनिंग ने अपना दरबार लगाया था? दरबार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। भिवानी, रोहतक, अंबाला, गुरुग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है आपको, डोसी पहाड़ी का प्राचीन नाम बताना है। हरपोड़ी पहाड़ी, आर्चिक पहाड़ी, डबन पहाड़ी या कुंड पहाड़ी। और आपको थर्ड क्वेश्चन दोस्तों बताना है, हरियाणा में कहाँ पर एक प्राचीन सरकारी धातु कार्यशाला भी स्थित है? बहुत प्राचीन कार्यशाला है दोस्तों ये सरकारी धातु कार्यशाला, करनाल, अंबाला, रोहतक, भिवानी।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बताना है फोर्थ नंबर आपको, कल के पार्ट में से ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, हरियाणा लोकमंच की स्थापना कब हुई? और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आज का बताना है आपको, रजिया बेगम के नाम का गुंबद कहाँ है? रजिया बेगम के नाम का गुंबद कहाँ है? तो बिल्कुल दोस्तों कुछ अच्छे लेवल के नए प्रश्नों को जो है अपडेट या दोस्तों कवर करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों कल फिर एक नए टॉपिक के साथ, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।